हिमाचल प्रदेश में 2022 के विधान सभा चुनाओं आने वाले हैं वहीं चुनाओं को देखते हुए कॉंग्रिस पार्टी तेजी के साथ जमीनी स्तर पर कारे करने में जुट गई है यही कारण है कि डलहौजी विधान सभाक्षेतर से कॉंग्रिस पार्टी की वरिष्ट नेतरी और विधाई का आशा कुमारी ने अपनी विधान सभा में कारे करताओं के साथ समवाद करना शुरू कर दिया है इसे के चलते ही 50 भाजपा की परिवारों ने भाजपा का साथ छोड़ कर कॉंग्रिस पार्टी और आशा कुमारी के साथ आने का फैसला किया है जिसके चलते कॉंग्रिस की विधाई का आशा कुमारी ने इन सभी परिवारों के सदश्यों का स्वागत किया है बतारें कि जैसे जैसे चुनाम नजदिक आते जाएंगे तो लोग पार्टी छोड़ने और थामने का सिलसिला आगे यूँ ही बढ़ाते रहेंगे लेकिन सलुनी से भाचपा के लिए बड़ा जटका लगा है जहां एक साथ पजास परिवारों ने भाचपा को अलवीदा कहा तो आने वाले चुनाम में इसका नुकसन भाचपा को उठाना पड़ सकता है आशा कुमारी ने कहा कि महंगाई बिरोजगारी और भाचपा की कार्यकरतों का जूट बोलना साथ ही जूटी घोशनाय करने से अब भाचपा के लोग भाचपा को बाय बाय कहने लगे है आशा कुभाई ने कहा कि इस महेंगाई के दौर में भाजपाय ने लोग परिशान कर दिये हैं वहीं दूसरी और डलहोजी से कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेत्री और विधाय का आशा कुभाई ने आगे कहा कि भाजपाय की नीतियों से तंग होकर और भाजपाय के 50 परिवारों ने कॉंग्रेस का दामन थामा है उन्हें कहा कि महंगाई विरोजगारी और अग्रीपत जैसे कई विश्य हैं जिसे लोग परिशान हो गए हैं और लोगों ने अपना मन बना लिया है और कांग्रेस पार्टी में लगतर भाजपा के अलग अलग पंचायतों के लोग पार्टी छोड़कर आ रहे हैं और कांग्रेस पार्टी में अपना विश्वास जता रहे हैं किहार सेक्टर का कारिकरता कारिकरम था और उस कारिकरता कारिकरम में बहुत सारे भारती जनता पार्टी के लोग अपनी पार्टी को छोड़ करके हमारी पार्टी में शामिल हुए हैं कारणों में जो मैंने लोगों से समझा, मैंने उनसे बात की, कुछ महिलाएं भी थी, कुछ पुरुष थे, लगभग मिलाकर के 50 परिवार हैं जिन्होंने अलग-अलग पंचायतों से, जिन्होंने कांग्रिस का अकल हाथ पकड़ा, धामन पकड़ा, महंगाई, बेरोजगारी काम ना होना, भारते जन्ता पार्टी के नुमाइंदों का जूट बोलना, बहकाना, जूटी नौक्रियों का आशवाशन देना, इस तरह की बाते जो हैं ज़्यादा सुनने को मिली, और एक दो लोगों ने ये जो अगनी वीर कारिक्रम चालू हुआ, उसमें से एक व्यक्त और हम बोले इसके साथ रहे भारती जन्ता पाटी के साथ, मगर जब ये अगनी वीर कारिक्रम चालू हुआ दो दिन पहले, तो उनके छोटे भाई ने आत्मात्या करने का प्रयास किया, तो बहुत जादा प्रभावित है, भगवती का शुक्र है कि वो बच्चा बच गया, मगर जो मेंटल एक बोलते हैं, टॉर्चर, दबाव, मानसिक दबाव में जो बच्चे युवा आ रहे हैं, उसकी वज़ा से निश्चित तो परिवार के लोग हैं, वो भी विचलित हैं, तो उन्होंने ये फैसला किया, कि भारती जन्ता पाटी ये देश के लिए ठीक नही और हमारे इलाके के लिए तो बिल्कुली ठीक नहीं है.